ओम सभी को नमस्ते जी। आजकल एक बात बड़ी पूछी जाती है जी, मन में आने वाले बुरे विचारों को कैसे रोकें? विचार नहीं रुक पा रहे, इनको कोई उपाय है क्या? तो मैं आज आपके सामने महर्षि दयानंद जी के जीवन की घटना रखता हूँ और उससे आप समझेंगे कि भाई इन बुरे विचारों पर कैसे विजय पाई जा सकती है। और एक व्यक्ति की और दो घटनाएँ मैं आपके सामने रखूँगा। एक बार महर्षि दयानंद जी से किसी ने पूछा कि स्वामी जी, क्या आपके पास कामदेव नहीं आता? तो ऋषि दयानंद जी कहते कि हाँ, कामदेव तो आता है, लेकिन दरवाजे पर खड़ा होकर ही वापिस चला जाता है, क्योंकि मैं उसे कभी फुर्सत में ही नहीं मिलता। कहने का विचार है कि जब आप व्यस्त रहते हैं तो बुरे विचार आपके पास नहीं फटकेंगे, अर्थात आपको परेशान नहीं करेंगे। तो आप अपने आप को अधिक से अधिक व्यस्त रखें। केवल ये यही नहीं, कहते जब द्वितीय विश्व युद्ध के अंदर जब ब्रिटेन का प्रधानमंत्री से 18-18 घंटे कार्य करता था, तो उससे पूछा गया क्या आपको चिंता नहीं होती? बोले जी मुझे चिंता करने की फुर्सत ही कहाँ है। यानी कि जो व्यक्ति व्यस्त होता है वो मस्त होता है। तो अपने आप को व्यस्त रखें, मस्त रखें और विचारों पर बुरे विचार ना आए, इसके लिए वही है भाई ज़्यादा से ज़्यादा किसी कार्य में लगे रहें। खाली मन होगा तो कुछ ना कुछ आएंगे ही आएंगे। कहते जी कार्य में भी लगे भी रहते फिर भी बुरे विचार आ जाए, फिर क्या करें? यदि आप कार्य में भी लगे रहते और फिर भी बुरे विचार आते हैं तो फिर क्या करें? गायत्री मंत्र तो आता ही होगा, आंखें बंद करिए और गायत्री मंत्र का जाप शुरू कर दिया, उसका अर्थ सहित। तो इसी तरह आप जब मंत्रों का उच्चारण शुरू करेंगे तो अपने आप भाग जाते हैं। तो ऋषियों के पथ पर चलें और ब्रह्मचर्य संकल्प को मजबूत करें, और आपका ब्रह्मचर्य मजबूत तो जीवन मजबूत, और जीवन मजबूत तो जीवन में विशेष सुख आएगा। तो ब्रह्मचर्य पालन सबका ठीक चल रहा होगा ना, तो मजबूत करना भाई। आज वैसे मैं सोनीपत में आया हुआ हूँ और रात्रि का मेरा कार्यक्रम सोनीपत में ही है। हमारे ये परिचय करवा देते हैं कुलदीप जी से भी, इन्हीं के यहाँ आश्रम पर रुके हुए हैं भाई, एक गृहस्थ आश्रम इनका। तो कभी अवसर मिले तो गुरुकुल कालवा में आ जाओ, निश्चिंत होकर आ जाओ और ब्रह्मचर्य को मजबूत करो। <clears throat> गांठ बांध दो ब्रह्मचर्य की, आर पार के हो जाओ, पता लगे सामने वालों का भी हाँ भाई है ब्रह्मचारी। तो आज से संकल्प लेंगे ना, संकल्प लें और ब्रह्मचारी बने। धन्यवाद, नमस्ते जी।